नमस्कार, दृष्टि आई.ए.एस के Today's GK प्रोग्राम में आपका स्वागत है। तो चलिए आज के सेशन की शुरुआत पिछले रिकैप से करते हैं। पहला सवाल है, भारत का कौन सा राज्य 6 जनवरी को पत्रकारिता दिवस के रूप में मनाता है? उत्तर है महाराष्ट्र। हाल ही में किस मंत्रालय ने मीडिया हाउसेस को अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस मीडिया सम्मान से सम्मानित किया है? उत्तर है सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय। अपनी तरह का पहला कछुआ पुनर्वास केंद्र यानी टर्टल रिहैब सेंटर बिहार के किस वन प्रभाग में खोला जाएगा? उत्तर है भागलपुर। इसरो का एस्ट्रोनॉट ट्रेनिंग हब कहाँ स्थापित किया जाएगा? उत्तर है चल्लाकेरे। प्रोजेक्ट नेत्र के तहत इसरो ने ऑप्टिकल टेलीस्कोप सुविधाएँ स्थापित करने के लिए किसके साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? उत्तर है इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिजिक्स। हाल ही में किस राज्य के सड़क परिवहन निगम ने एक समर्पित महिला हेल्पलाइन दामिनी शुरू की है? इसका उत्तर है उत्तर प्रदेश। भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? उत्तर है Odisha. A K two hundred three assault rifles के लिए भारत ने किस देश के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? इसका उत्तर है रूस। बीते दिनों सराय नामक चक्रवात ने किस देश को प्रभावित किया था? उत्तर है फिजी। चौथी अखिल भारतीय पुलिस जूडो क्लस्टर चैंपियनशिप 2019 का उद्घाटन कहाँ किया जाएगा? उत्तर है नई दिल्ली। तो चलिए पिछला अभ्यास प्रश्न देखते हैं। आपसे पूछा गया था कि हाल ही में गोल्डन ग्लोब अवार्ड घोषित किए गए हैं। बेस्ट मोशन पिक्चर ड्रामा का अवार्ड किसे मिला? ऑप्शन है जोकर, द टू पीपल, 1917 या फिर मैरिज स्टोरी। हाल ही में 2020 के लिए गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स की घोषणा कर दी गई और इसके तहत कई श्रेणियों में विजेताओं को सम्मानित किया गया। इसके तहत 1917 को बेस्ट मोशन पिक्चर ड्रामा का अवार्ड दिया गया, जबकि रिनी ज़ेलवेगर को best performance by an actress in a motion picture drama का अवार्ड दिया गया। इसी तरह जॉकिन फीनिक्स को best performance by an actor in a motion picture drama का अवार्ड दिया गया है। वहीं ब्रैड पिट को best performance by an actor in a supporting role in any motion pictures का अवार्ड दिया गया। सैम मेंडिस को 1917 पिक्चर के लिए बेस्ट डायरेक्टर मोशन पिक्चर का खिताब मिला है, जबकि मिसिंग लिंक को बेस्ट मोशन पिक्चर एनिमेटेड का खिताब मिला है। तो यहाँ आपसे बेस्ट मोशन पिक्चर ड्रामा पूछा गया है, तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी। तो चलिए आज के सेशन का पहला प्रश्न देखते हैं। हाल ही में सी I S F ने 2020 को किस वर्ष के रूप में मनाने का निर्णय लिया है?
ऑप्शन है year of troops, year of peace and trust, year of plant health या फिर ईयर ऑफ मोबिलिटी। हाल ही में CISF ने 2020 को ईयर ऑफ मोबिलिटी के रूप में मनाने का निर्णय लिया है। इस वर्ष में सैनिकों के लिए अधिक आवासीय इकाइयों के निर्माण और विभिन्न कल्याणकारी उपायों के कार्यान्वयन पर विशेष ध्यान होगा। बता दें कि केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल यानी CISF देश के कई प्रतिष्ठानों की सुरक्षा के लिए अनिवार्य है। तो चलिए आपको अब CISF के बारे में कुछ जानकारियां दे देते हैं। CISF दरअसल गृह मंत्रालय के अंतर्गत काम करता है। वहीं इसके वर्तमान डायरेक्टर जनरल राजेश रंजन हैं। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है, जबकि CISF 1969 में अस्तित्व में आया था। अर्थव्यवस्था के वैश्वीकरण और उदारीकरण के साथ CISF अब PSU केंद्रित संगठन नहीं है। इसके बजाय यह देश की एक प्रमुख बहुकुशल सुरक्षा एजेंसी बन गई है, जो विभिन्न क्षेत्रों में देश के प्रमुख महत्वपूर्ण बुनियादी ढांचे की स्थापना के लिए सुरक्षा प्रदान करने के लिए अनिवार्य है। CISF वर्तमान में परमाणु प्रतिष्ठानों, अंतरिक्ष प्रतिष्ठानों, हवाई अड्डों, बंदरगाहों, बिजली संयंत्रों, संवेदनशील सरकारी भवनों और कभी विरासत प्रतिष्ठानों को सुरक्षा कवर प्रदान कर रहा है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी यानी ईयर ऑफ मोबिलिटी। दूसरा प्रश्न, मरीन इकोसिस्टम पर ग्लोबल मीट का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? ऑप्शन है केंद्रपाड़ा, कोच्चि, चेन्नई या फिर विशाखापत्तनम। दरअसल कोच्चि में मरीन इकोसिस्टम पर ग्लोबल मीट का आयोजन किया जा रहा है। इस मीटिंग का पूरा नाम marine ecosystem challenges and opportunity यानी MECOS3 है। यह मीटिंग का तीसरा संस्करण है जिसका आयोजन कोच्चि में 7 से 10 जनवरी तक के लिए किया जा रहा है। Marine biological association of India यानी MBAI द्वारा आयोजित MECOS3 कई प्रकार के विषयों पर चर्चा करने के लिए एक मंच स्थापित करेगा। इन चर्चाओं में जिसमें समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र पर जलवायु परिवर्तन का प्रभाव और अरब सागर की असामान्य वार्मिंग शामिल है। यह बैठक संयुक्त राष्ट्र के सतत विकास लक्ष्य 14 यानी लाइफ अंडर वाटर, छोटे पैमाने पर मत्स्य पालन के विकास, जलीय कृषि, इको लेबलिंग और ग्रीन फिशिंग तकनीक के विकास पर भी सबका ध्यान केंद्रित करेगी। इस मीटिंग के दौरान समुद्री जीव विज्ञान और मत्स्य पालन में उत्कृष्ट योगदान के लिए MBAI द्वारा स्थापित तीसरा डॉक्टर एस जोन्स मेमोरियल पुरस्कार चेन्नई के चेट्टीनाड विश्वविद्यालय के कुलपति टी बाला सुब्रमण्यम को दिया जाएगा। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी यानी कोच्चि। तीसरा प्रश्न, वैश्विक ड्रोसोफिला सम्मेलन के पांचवें संस्करण का आयोजन कहाँ किया गया?
ऑप्शन है कोच्चि, बीजिंग, पुणे या फिर इस्तानबुल। हाल ही में वैश्विक ड्रोसोफिला सम्मेलन के पांचवें संस्करण का उद्घाटन पुणे में किया गया। इस सम्मेलन का नाम है Asia Pacific Drosophila research conference यानी A P D R C five. आपको बता दें कि भारतीय विज्ञान शिक्षा और अनुसंधान संस्थान यानी आई I S E R द्वारा इसे पहली बार देश में आयोजित किया जा रहा है। 6 से 10 जनवरी के बीच होने वाले इस द्विवार्षिक सम्मेलन का उद्देश्य एशिया प्रशांत क्षेत्र में ड्रोसोफिला शोधकर्ताओं की बातचीत को दुनिया के बाकी हिस्सों में फैलाना है। यह सम्मेलन दुनिया भर के वैज्ञानिकों को एक साथ लाएगा, जो बुनियादी और व्यावहारिक प्रश्नों को संबोधित करने के लिए एक मॉडल जीव के रूप में फ्रूट फ्लाई और ड्रोसोफिला का उपयोग करते हैं। ड्रोसोफिला दरअसल बीते सौ सालों के लिए दुनिया भर में जैविक अनुसंधान में सबसे व्यापक रूप से इस्तेमाल और पसंदीदा मॉडल जीवों में से एक है। अमेरिकी विकासवादी जीवविज्ञानी प्रोफेसर विश चूस ने 1995 में भ्रूण विकास के आनुवंशिक नियंत्रण पर अपने काम के लिए एडवर्ड बी लुइस और क्रिश्चियन नुसेलिन वोल्हार्ड के साथ फिजियोलॉजी का नोबेल साझा किया था, जबकि प्रोफेसर रोस बैश ने 2017 में स्कैर्डियम लय को नियंत्रित करने वाले आणविक तंत्र की खोज के लिए माइकल यंग और जेफरी हॉल के साथ फिजियोलॉजी का नोबेल साझा किया था। यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि ताइपे, सियोल, बीजिंग और ओसाका में बाकी के चार वैश्विक ड्रोसोफिला सम्मेलन आयोजित किए गए थे। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी यानी पुणे। चौथा प्रश्न, मिसाइल वीमेन ऑफ इंडिया के नाम से किसे जाना जाता है? ऑप्शन है Minal Sampat, doctor Tessy Thomas, Anuradha टीके या फिर नंदिनी हरिनाथ। हाल ही में बंगलुरु में महिला विज्ञान कांग्रेस की शुरुआत हो गई है। इसका उद्घाटन दरअसल बेंगलुरु में चल रही भारतीय विज्ञान कांग्रेस में किया गया। डीआरडीओ एरोनॉटिकल सिस्टम्स की महानिदेशक डॉक्टर टेसी थॉमस ने इसमें मुख्य अतिथि के रूप में भाग लिया। आपको बता दें कि डॉक्टर टेसी थॉमस को मिसाइल वुमन ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है। इस मौके पर बोलते हुए डॉक्टर थॉमस ने कहा कि विभिन्न क्षेत्रों में महिलाओं के योगदान से देश में महिलाओं की स्थिति बदल रही है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है option B doctor Tessy Thomas. पांचवा सवाल, हाल ही में किस राज्य सरकार ने जो कुतपुई नामक फेस्टिवल का आयोजन करने की घोषणा की है? ऑप्शन है मिजोरम, मणिपुर, सिक्किम या फिर नागालैंड। हाल ही में मिजोरम सरकार ने जो कुतपुई नामक फेस्टिवल का आयोजन करने की घोषणा की है। मिजोरम सरकार इसका आयोजन देश के 10 राज्यों सहित अमेरिका, म्यांमार और बांग्लादेश जैसे देशों में भी करेगी।
इस महोत्सव का पहला संस्करण 9 जनवरी को त्रिपुरा के वांगमुन में शुरू होगा, जो तीन दिन तक चलेगा। इसके बाद इस महोत्सव को अन्य राज्यों में ले जाया जाएगा, जहां मिजो आबादी की मौजूदगी है। मिजोरम सरकार के इस कदम का मकसद दुनिया के विभिन्न हिस्सों में रहने वाली विभिन्न मिजो जनजातियों के बीच भाईचारे को बढ़ाना और उन्हें मजबूती प्रदान करना है। इस महोत्सव में मिजो जनजातियों द्वारा विभिन्न सांस्कृतिक कार्यक्रम पेश किए जाएंगे। इसके अलावा मिजोरम और पूर्वोत्तर भारत की जो एथनिक ट्राइब्स के विभिन्न कलाकार इस महोत्सव में परफॉर्म करेंगे। मिजो समुदाय के लोगों को जोड़ने के लिए मिजोरम सरकार जल्द ही बस सेवा भी शुरू करेगी। यह बस सेवा मिजोरम की राजधानी आइजोल से शुरू होकर त्रिपुरा के कानमुन, मणिपुर के चूराचंदपुर, मेघालय के शिलोंग और म्यांमार के तहान तक चलाई जाएगी। तो आइए अब यहीं पर मिजोरम को देखते हैं। मिजोरम उत्तर पूर्व भारत में स्थित एक पर्वतीय राज्य है। 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी में यह भारत का तेईसवां राज्य बना था। 1972 में केंद्र शासित प्रदेश बनने से पहले यह असम का एक जिला था। यह बांग्लादेश और म्यांमार के साथ अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है, जबकि मणिपुर, असम और त्रिपुरा के साथ अपनी राज्यीय सीमा साझा करता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए, मिजोरम। छठवां प्रश्न, किस राज्य सरकार ने Y S R Aarogyasri scheme launch की है? ऑप्शन है केरल, तेलंगाना, कर्नाटक या फिर आंध्र प्रदेश। हाल ही में आंध्र प्रदेश सरकार ने इलुरु से Y S R Aarogyasri scheme launch की है। इस स्कीम का मकसद आंध्र प्रदेश को हेल्थ सेक्टर में एक बेहतर राज्य के रूप में उभारना है। नए साल में सरकार द्वारा चलाया जाने वाला यह दूसरा महत्वपूर्ण कार्यक्रम है, जबकि पहला महत्वपूर्ण कार्यक्रम पचास हजार से अधिक A P S R T C employees का सरकार में विलय है। तो चलिए अब आंध्र प्रदेश की बात करते हैं। यह ओडिशा, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, कर्नाटक और तमिलनाडु के साथ अपनी सीमा साझा करता है। नागार्जुन सागर और नीलम संजीव रेड्डी सागर पन बिजली परियोजना इसी राज्य में स्थित हैं। हैदराबाद स्थित चार मीनार, गोलकुंडा का किला, नागार्जुन कोंडा इत्यादि आंध्र प्रदेश के अहम पर्यटन स्थल हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी यानी आंध्र प्रदेश। सातवां प्रश्न, खबरों में रहा T O I seven D क्या है? ऑप्शन है एक सैटेलाइट, प्रक्षेपण यान, पृथ्वी के आकार का एक ग्रह या फिर एक मिसाइल। हाल ही में नासा ने एक पृथ्वी के आकार के पहले हैबिटेबल प्लैनेट की खोज की है। इसका नाम दरअसल T O I seven zero zero D रखा गया है। इस ग्रह की खोज नासा की ट्रांजिटिंग एक्सोप्लैनेट सर्वे सैटेलाइट यानी टी ई एस ने की।
इस खोज में नासा के स्पिट्जर स्पेस टेलीस्कोप का प्रयोग किया गया। यह ग्रह उस दूरी की सीमा में पाया गया है, जहाँ इसकी सतह पर तरल पानी की उपस्थिति के लिए अनुकूल परिस्थितियाँ हैं। यह ग्रह उन कुछ ग्रहों में से एक है, जो किसी स्टार के हैबिटेबल क्षेत्र में खोजे गए पृथ्वी के आकार जैसे हैं। अब अगर टेस की बात करें तो यह ग्रहों को खोजने वाला नासा का एक सैटेलाइट है। टेस दरअसल नासा द्वारा प्रायोजित एस्ट्रोफिजिक्स एक्सप्लोरर क्लास मिशन है। इसका पूरा नाम ट्रांजिटिंग एक्सोप्लैनेट सर्वे सैटेलाइट है। इसे 18 अप्रैल 2018 में स्पेसएक्स फैल्कॉन 9 नामक लॉन्चिंग रॉकेट के ज़रिए लॉन्च किया गया था। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, यानी पृथ्वी के आकार का एक ग्रह। आठवां प्रश्न, खबरों में रहा ननकाना साहिब गुरुद्वारा किस देश में है? ऑप्शन है कनाडा, भारत, बांग्लादेश या फिर पाकिस्तान। बीते दिनों पाकिस्तान स्थित ननकाना साहिब में तनाव का माहौल बढ़ गया है। इसके पीछे का कारण एक मुस्लिम व्यक्ति द्वारा एक सिख लड़की से शादी करने को बताया गया है, जिसके चलते भीड़ द्वारा गुरु नानक देव की जन्मस्थली गुरुद्वारा जन्म स्थान में पत्थर फेंके गए और इसे मस्जिद में बदलने की धमकी दी गई। भारत द्वारा गुरुद्वारे पर किए गए उत्पात की कड़ी निंदा की गई है और पाकिस्तान सरकार से कहा गया है कि वह वहाँ रह रहे सिख समुदाय की सुरक्षा सुनिश्चित करने के तत्काल कदम उठाए। अब अगर ननकाना साहिब के ऐतिहासिक महत्व की बात करें तो ननकाना साहिब पाकिस्तान के पंजाब प्रांत का एक शहर है, जहाँ गुरुद्वारा जन्म स्थान स्थित है। इसे ननकाना साहिब गुरुद्वारा भी कहा जाता है। यह गुरुद्वारा उस जगह पर बनाया गया है, जहाँ चौदह सौ उनहत्तर में सिख धर्म के संस्थापक गुरु नानक का जन्म माना जाता है। बता दें कि जन्म स्थान गुरुद्वारे का निर्माण महाराजा रणजीत सिंह द्वारा करवाया गया था। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी, यानी पाकिस्तान। नौवां प्रश्न, नसीम अल बहर नामक द्विपक्षीय नौसेना अभ्यास का संबंध किन देशों से है? ऑप्शन है भारत और ओमान, भारत और जॉर्डन, ओमान और जॉर्डन या फिर भारत और ईरान। ओमान शिप्स की रॉयल नेवी द्विपक्षीय नौसेना अभ्यास में भाग लेने के लिए गोवा पहुँच गई है। ओमान शिप्स आर्नोव अल रसिख और आर्नोव खसाब की रॉयल नेवी गोवा के मोरमुगाओ पोर्ट पर नसीम अल बहर नामक Indo Oman bilateral naval exercise के बारहवें संस्करण में भाग लेने के लिए पहुँच गई है। इस अभ्यास में Indian navy ships INS Beas और आईएनएस सुभद्रा भाग लेंगे। बता दें कि भारतीय नेवी और ओमान की रॉयल नेवी के बीच पहला अभ्यास उन्नीस सौ तिरानवे में शुरू हुआ था, जबकि उन्नीस सौ तिरपन में Bharat Oman treaty of friendship से दोनों देशों के बीच द्विपक्षीय संबंधों की औपचारिक शुरुआत हुई थी। तो आइए अब यहीं पर ओमान को देखते हैं। एशिया महाद्वीप में स्थित ओमान दरअसल अरब सागर, ओमान की खाड़ी और फारस की खाड़ी से घिरा है। यह यमन, यूएई और सऊदी अरब के साथ अपनी स्थलीय सीमा साझा करता है। इसकी राजधानी मस्कट, जबकि इसकी मुद्रा रियाल ओमानी है। ओमान के उत्तरी छोर पर स्थित इसके एक छोटे से एनक्लेव मुसंदम प्रायद्वीप के उत्तर में होर्मुज जल डमरू मध्य स्थित है, जो ओमान को फारस की खाड़ी से जोड़ने का एकमात्र जरिया है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए, भारत और ओमान। आज के सेशन का दसवां सवाल, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम के पहले संस्करण का आयोजन कहाँ किया जाएगा? ऑप्शन देखते हैं, नई दिल्ली, लखनऊ, गुवाहाटी या फिर Bhubaneswar. Bhubaneswar Khelo India university games के पहले संस्करण को होस्ट करेगा। ये गेम्स भुवनेश्वर के के आई I T university में 22 फरवरी से 1 मार्च तक के लिए आयोजित होंगे। इस अवसर पर केंद्रीय खेल मंत्री किरण रिजिजू और ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम के लोगो और जर्सी का अनावरण भी किया। बता दें कि भुवनेश्वर ऐसा शहर है जिसने भारत की खेल राजधानी होने का गौरव प्राप्त किया है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी, यानी भुवनेश्वर। तो चलिए आज का अभ्यास प्रश्न देखते हैं। किस मकबरे को ताज ऑफ द डेक्कन के नाम से जाना जाता है? ऑप्शन है चार मीनार, गोलकुंडा फोर्ट, बीबी का मकबरा या फिर कुतुब शाही के मकबरे। तो कमेंट सेक्शन में इस अभ्यास प्रश्न का सही जवाब देना ना भूलें। अगले सेशन में कुछ नए प्रश्नों के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।